प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप जाइंद दोस्तों आप सभी का हार्दिक सोगत है जाइंद रेक्शन्स पर आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे तो आज हम आपके लिएक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंट्रस्टिंग वीडियो लेकर पाकिस्तान में काफी चर्चाव पर है तो यह वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होगी आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मज़ा आएगा तो इसे हम तक देखें और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपनी से लेटेस्ट इंट् के इवंट्स होने चाहिए जबकि आल यह कि आपको मालूम है कि जो ट्विटर रियाक्स के ओनर है वह अब भारत भी जाते हैं हर जगा जाते लेकिन पाकिस्तान तो कोई नहीं आ रहा है पाकिस्तान आना तो देखे ना पाकिस्तान जो पहले हो रहा है देखे जपान के जो आपने लोगों को मारने कि कराची में कोशिश की लोग आएंगे वहां खबरें ही बढ़रें लोग कि क्या हो रहा है इस तरीके से टीटीपी वाले क्या बयानात दे रही है दूसरा जो कुछ हो रहा है तो पहां कॉन आए अब यह पाकिस्तानी जाने से घबराते हैं आप कह पहले भी बहुत पैसा आया, उस पैसों को पाकिस्तान रोकना बनाता, पाकिस्तान में रखना, असली जगह पे इंवेस्ट होना जाके, माजी के अंदर आपने जलजले के पैसे भी खाए, आपके, बलके मुझे किसी ने बताया था, जलजले के जो खैमें आये थे, किश्मीर म को यही टेंट जो आये बाहर से, उस उना हुजरार में बाच लिए, बिलकुल ऐसे हुआ था, और फिर उसके बाद आप, क्या-क्या आपको बताओं, इस वक्त मेरी एक पाईटी कहती है, जी हमने बोटर वे, बोटर वे तो कोरिया ने बनाई है, आपके उपर तो एलिकेश है कि आपने किक बैक्स कहीं, उसमें जरीजबत लिया आप, तरीद हमेशा कहते हैं, पहली बार कहा है, हमेशा ही कहते हैं, लेकिन आर्दू इसमें, देखें इस वक्त मेरे ख्याल में अब लोग आप पहले तो आपको ग्रांट्स दी जा थे, अब आपको कर्जे भी नहीं म अब कपड़े बेच देंगे, तो फिर उसके बाद क्या बेचेंगे, क्या बचेंगे, तरहाल तो बुरे से बुरा हो रहा है, लेकिन ये इसी पर खुश हैं कि कभी एरान से कोई आ गया, कभी सोधियर्व से आ गया, लिकिन जार अगर भारत की बात करें, एक तरो तो खेर चली रहें, लेकिन साथ सा जैसे मैंने आप से का के ट्विटर एक्स के ओनर जो है, एलेन मस्क, उनों ने भी बजट करना था, वो भी हमने बात करेंगे, उसके बारे बड़ा अच्छा है, मुझे बलके दो दिन से बड़ा मस्रूफ हूँ उस चीज में, मैं मुक्तरिफ किस एलेक्शन, वो इसलिए नहीं आ रही है, आज अमेरिकन मीडिया में, आज यहां पर उसकी खबरे निकली है, कि जो टेसला है, वो खुद अपने फिनेशल क्राइसे, एक तो उनके जो सौथ एशिया के पटेल भाजन थे, उन्होंने रिजाइन कर दिया कुछ हरसा पहले, के बाब जूद उनकी सेल नहीं होती है, तो टेसला इसला इसला है, लेकिन एंटी मोधी और एंटी बीजेपी लोगों न उसका बरपूर फाइदा उठाया, उसको रिलेट किया, कहते ही हर दिवार पर लिखा है कि मोधी हार जाएगा, इसलिए इलांग मसंगी है, चले, फि बहरत में रह रहे हैं बगळ इस लेफ्ट विंग प्रापोगेंडा एक टीव के चैनल है उन्होंने कहा जी कि मुसल्मानों को थपड़ मारके वोट लेते हैं मोदी साहब उसके बाद उन्होंने ये भी कहा किसीने के उस सीडिजन्शिप की चीज़ों को कर रहे हैं राजनाथ साहब के फिर घुसके लिकिन ये सारी चीज़ें फिर इलेक्शन जो हो रहा है वहाँ पर लिकिन उनकी एक क्लीन स्फीप करेंगे वह इसमें कोई शक नहीं है क्योंकि उन्होंने भारत को दुनिया मैं अपर लिया है ग्लोबल बन चुका है भारत इसमें कोई शक नहीं है और बोदी साहब का मैं ह मैंशा यह कहता हूँ ठीक है आपकी नफरते हैं चीजें हैं दोनों साइडों से है एक साइड पे नहीं है लेकिन कोशिश करें कि अगर को पास्टिव कहीं से चीज देखें तो उसके कापी करने की कोशिश करें लग करें मोधी साब ने जो सबसे बड़ी चीज दी है भारत को वो nationalism दिया है और फिर उनों ने corruption मैं यह तो नहीं कहूंगा बिलकुल कि इंडिया इस corruption फ्री अल्टीमेडी corruption क्या होती है आपरचुनिटी मिलती है और उसके उपर कमजोर human जो है उसके हाथ साब करते हैं अपनी तो वो एक इंसानी जबिलत है अमेरिका के अंदर भी बहुत है corruption इसमें कोई शब नहीं है लेकिन मोधी साब ने corruption को काफी हथ तक control किया है क्यूंकि मोधी साब खुद प मोधी साब ने नेशनलिजम दिया है वो उनका तुफ़ा है दूसरा मैं हमेशा यह कहता हूँ जाहर है कि मजोईटी दे रहे हिंदू और उन्हों को पर्मोट करना से उनके वोट लेने से उन्होंने बड़े टेक्निकल तरीके से उसको किया और दूसरा हंदित्वा के बारे इन्हों ने क्या मंदर नहीं तोड़े क्या कुछ नहीं किया उनके साथ ज्याति हैं करते रहे हैं चाहे ब्लिड़िश थे चाहे पथान थे चाहे बॉरी थे चाहे existum मैं रेफ्यूस तो चौए मईरे रो सुनही थे मेरे हीरो चाहे बॉलाबटी रोश fino हो जो लोकल, मैं लोकल लोगों को ही तो समझता हूँ चाहिए कुछ भी हो मख़्भ जो होता है रिरिजन परसेनल मैटर होता है आरजु मैं वसको उसके अदर में ना जाता हूँ ना उसको ये पुरेटा हूँ. परसवनलिटीस मैटर services from the local land तो वो मैं इस इस वी उपिनियन बौट इट लेकिन यह कि फिर ultimately हमारा गरिजन स्टेट है पाकिस्तान 50s में हमने जब इसको एक defense of गरिजन स्टेट बनाया तो उसमें जरूरी हो चुका था कि हर वक्त लोगों को खौफ की हालत में रखा जाए लोगों को history twist करके बताई जाए इनको Islam के उपर और मजब के उपर एक card ऐसा चलाया जाए ताकि फिर उस पे और वो ही चल रहा है लेकिज जाते हैं जाते हैं जाते हैं दुनिया के ये concept ही बड़ा concept है कि my religion is the best religion दूसरे लोग जो है सारे गुनागार है काफर हैं ये आज नहीं तो कल ये सारे दोजख में जाएंगे ये इस तरह की बातें करना जिस तरह मैं हमेशा ये कहता हूं आर्जू कि you have to respect other you have to religious tolerance is very important religious tolerance मुराद ये है कि जब तक मैंने आज एक आखरी बात आर्जू ये कहूंगा मैंने ये नोट किया है कल परसू मैं किसी को मैं बात भी कर रहा है तालीम के साथ एज के साथ या अपने मजभ के साथ जू जू आप बड़े होते जाते हैं और अगर आपके अंदर हलीमी हमबलनेस नहीं आरे इट मीन्स यू आपके उपर काम नहीं कर रहा है या मजभ आपको कुछ नहीं सिखा रहा जू जू आप एज में आगे जाते हैं बुड़े होते हैं तालीम जयादा हासल करते हैं मजभ की तरफ जाते हैं आपके अंदर तालीमी बरता है हलीमी होनी चाहिए हर एक से महबबत करने का अगर जजबा नहीं है तो सम्टिंग इस रहाँ यू बेटर फिक्स यूसेफ बिलकुल ऐसा ही और यहां पर यकीना निए चीज जरूर लोगों का अपने अंदर खुद चेक करनी होगी कि वो हर किसी की रिस्पेक्ट भी करने है और सब के साथ अच्छे से रहे बहुत शुक्रिया सब के आपना जोइन के है तैंक यू सो मच इरान ने पाकिस्तान को कश्मीर पे बात करने से मना कर दिया है और हमने देखा, इन दोनों ने बात की कैसे पाकिस्तान में ट् Bluetooth यजए लाते रहे भिर मिलेंगे ऐसी किसी जबदस वीडियो में तब तक अपना ध्याम रखिए जए हिंध जय भारत